नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल JOBS TODAY में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं WCD Bihar की एक नई भर्ती आई है 2022 की, जिसके बारे में डिटेल में आपको जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों WCD का यहाँ पे फुल फॉर्म हो जाता है वुमेन्स एंड जो है चाइल्ड डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से ये रिक्रूटमेंट है, जो कि Bihar की वैकेंसी है। दोस्तों काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले और इसकी जो है अच्छी एक बात ये है कि इसमें कोई भी कैंडिडेट जो मेल हो या फीमेल हो, सभी कैंडिडेट के लिए किसी तरह की आप लोग की APPLICATION FEE नहीं लगती है, बिल्कुल ही फ्री में आप लोग आवेदन कर पाओगे। ये ऑनलाइन फॉर्म है, मैं वीडियो के शुरू में ही बता दे रहा हूँ ताकि आप लोग के मन में जो भी डाउट हो वो क्लियर हो जाएगी। ठीक है, मेल और फीमेल सभी के लिए है। सैलरी आपके स्टार्ट होगी पंद्रह हज़ार पर मंथ से। इसकी नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है। नंबर ऑफ पोस्ट जो है 213 पोस्ट पे ये वैकेंसी है। पूरी जानकारी दी जाएगी ताकि आप जो है इस वैकेंसी के बारे में पूरी तरह जान लीजिए और अप्लाई भी कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, उससे पहले मैं आप लोग से एक छोटी सी और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। पहली बार अगर चैनल पर विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी के लिए इसी तरह की खबर लेके आते रहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, देते तमाम जानकारी डिटेल में। आप दोस्तों देख सकते हैं ये इसकी Official Notification है। महिला विकास निगम Bihar की तरफ से ये है, समाज कल्याण विभाग की तरफ से, women and child development corporation Bihar की तरफ से ये रिक्रूटमेंट दी गई है। यहाँ पे इसका एड्रेस वगैरह दिया गया, ईमेल आईडी आप चेकआउट कर सकते हैं, फ़ोन नंबर भी है और यहाँ पे आप वेबसाइट का देख सकते हैं, यहाँ पे दिया गया link W W dot W D C dot Bihar dot N I C dot in पे आप लोग चाहे तो चेक कर सकते हैं। ये वैकेंसी नोटिस जो है वह देख सकते हैं four oblique two thousand twenty two से लेकर ट्वेंटी थ्री की यहाँ पे दी गई है। सारा डिटेल यहाँ पे दिया गया। अब नीचे आइएगा, यहाँ पे ये कहा गया है कि इनवाइट एप्लीकेशन फॉर्म एलिजिबल यहाँ पे कैंडिडेट का दिया गया है। काउंसलर की पोस्ट यहाँ पे दी गई है दो सौ अगर तेरह पोस्ट यहाँ पे दिए गए हैं टोटल वैकेंसी के लिए। अब हम बात करते हैं कैटेगरी वाइज पोस्ट, कैटेगरी के हिसाब से तो General के लिए 84 पोस्ट है, EWS के लिए 21, BC के लिए 26, EBC के लिए 38 और SC के लिए 35, ST के लिए 3 और BC woman के लिए 6 पोस्ट यहाँ पे दिए गए हैं। ये रही यहाँ पे जानकारी है। अब यहाँ पे चाहे तो आप लोग इसकी जो है वो Official website पे जा सकते हैं, जिसका मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब यहाँ पे कहा गया है कि the selection shall be done through a three state processing involving, ठीक है, पहले तो आप लोग का जो है रिटन एग्जाम होगा, जो कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम भी हो सकता है। उसका जो है ग्रुप डिस्कशन आप लोग का लिया जाएगा, जिसमें आप लोग का इंटरव्यू होगा, ग्रुप डिस्कशन एंड इंटरव्यू, ठीक है। तो ये सेकेंड स्टेज रही है। और थर्ड यहाँ पे दिए दिया गया है, मैं आपके आगे चल के बताता हूँ। उससे पहले यहाँ पे बता दूँ कि थर्ड यही हुआ, इंटरव्यू होगा। पहले तो आपका जो ग्रुप डिस्कशन होगा, उसके बाद आपका ये जो है इंटरव्यू लिया जाएगा। तो ये तीनों स्टेज यहाँ पे हो जाती है। अब ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ पे डिटेल दिया गया है, आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए जो है यहाँ पे कहा गया है कि लास्ट डेट फॉर जो है वह रिसिप्ट ऑनलाइन जो एप्लीकेशन भरोगे वो 7 जून 2022 तक आप लोग भर सकते हो। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। यहाँ पे वही सारे डिटेल दिए गए हैं।
और यहाँ पे टोटल जो है आप लोग का जो पोस्ट दिया गया है उसमें ये बताया गया है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन कौन से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कहा गया है कि she must pass bachelor degree in physiology या सोशोलॉजी या लॉ। अगर आपने इन तीनों में से कोई भी डिग्री आपके पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। और कहा गया है degree in law B A L L B will be given preference preference. अगर आपके पास जो है B A L L B आपने किया है तो आप जो है वो ज़रूर दीजिएगा, आपको प्रेफरेंस वहाँ पे मिलेगा। साथ में जो इनिशियल एक्सपीरियंस है वो होना आवश्यक है। यहाँ पे कहा गया है कि दो साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट जो है ऑर्गेनाइजेशन में, तो ये चीज़ अच्छी रहेगी आप सभी के लिए, ठीक है, रिलेवेंट जो है वो फील्ड में। सैलरी आप लोग का यहाँ पे जो है पंद्रह हज़ार पर मंथ से स्टार्ट होगी, ठीक है। और जो आपका ईपीएफ होगा एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से वो भी आप लोग का प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। मैंने डेट के बारे में बता दिया, APPLICATION FEE नहीं लगती है। अब एज के बारे में बात करते हैं, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, डब्ल्यू जो यू आर कैंडिडेट होंगे, ई डब्ल्यू एस या ओ बी सी या ई बी सी या बी सी फीमेल कैंडिडेट होंगे, उनके लिए जो यहाँ पे वो बयालीस वर्ष का जो है उम्र रखा गया है, या कोई कैंडिडेट एस सी एस टी से है तो वो बयालीस वर्ष तक आवेदन कर सकते हैं। मिनिमम एज यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है, वैसे अठारह साल से जो है कम भी नहीं होना चाहिए, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, तो आप लोग अप्लाई कर पाओगे। तो मैंने प्रॉपर जानकारी सभी दे दिया हूँ, जिससे कि आप लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। सभी इंपॉर्टेंट लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर जरूर चेकआउट कीजिएगा। कोई भी इस तरह की जो है सवाल या सुझाव हो आपके मन में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।